हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूं आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो आज की जो video है वो मोस्ट अवेटेड video है, क्योंकि आज की video में हम करने वाले हैं SSC CGL 2022 का जो एग्जाम अभी हुए हैं, तो उन्हीं के साइंस के सारे हमने क्वेश्चंस जो हैं आज हम biology के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही Telegram channel at the rate R B E underscore S को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर सारी पीडीएफ्स आपको टाइमली अवेलेबल हो जाएंगी। इसी के साथ यूट्यूब पर अलग अलग प्लेलिस्ट बना दी गई हैं, तो टाइम टू टाइम जाकर चेक करते रहिए सो that आप कोई भी video मिस आउट नहीं करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए, dash part of xylem tissue in plants stores food. Xylem tissue जो कि पादपों में जाइलम ऊतक का कौन सा भाग भोजन का भंडारण करता है? जाइलम टिश्यू पौधों में मिलने वाला, प्लांट्स में मिलने वाला एक टिश्यू है that transports water and minerals, जो पानी और मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करता है। इसी के साथ ये चार चीजों से मिलकर बना होता है, वेसल्स, फाइबर्स, ट्रैकेट्स और पेरेन्काइमा। इनमें से जो खाने को स्टोर करने का काम है वो करता है आपका जाइलम पेरेन्काइमा। तो ध्यान रखेंगे xylem parenchyma is the correct answer. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन गोल्गी अपैरेटस यानी गोल्जी काय में the maturing phase is called dash, परिपक्व भाग कौन सा होता है? देखिए दो जो गोल्गी अपैरेटस होता है ये मैंने आपको गुरुजी के नाम से याद कराया था। इसमें दो फेज होते हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। एक फेस पे ये हर चीज को रिसीव करता है, एक चीज, हर चीज जो आकर गिरेगी वो एक फेस पे गिरेगी, जब बाहर निकलेगी वो दूसरे फेस से। फॉर एग्जाम्पल ये वाले फेस पे हर चीज आकर गिरती है और इस फेस से बाहर निकल जाती है, तो इस वाले फेस को बोलते हैं मैच्योर फेस यानी कॉन्वेक्स, जिसकी शेप कैसी है, कॉन्वेक्स है यानी उत्तल, ये अवतल है। तो जो मैच्योर फेस होता है वो कौन सा फेस होता है, कॉन्वेक्स फेस यानी अवतल, अवतल भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following statements about cell cycle is false. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट, कौन सी कथन गलत है? सबसे पहला एम फेज, देखिए सबसे पहले तो मैं बता दूं ये सेल साइकिल होती क्या है, यानी जो ये कोशिका का जो चक्र होता है ये क्या होता है। ये प्रॉपरली एक साइकिल है जिसमें ये पता लगता है कि सेल बना कैसे, जब एक सेल से दो सेल बनते हैं या जब सेल अपनी पॉपुलेशन प्रजनन करता है, अपनी जो अपनी संख्या बढ़ाता है तो कैसे बढ़ाता है। तो जब भी सेल साइकिल आप पढ़ेंगे आप ध्यान रखेंगे चार हिस्से होते हैं सेल साइकिल में। ये रहे वो चार हिस्से। सबसे पहले जी वन।
जी वन का मतलब क्या है? सेल बड़ा होगा। आप ये बताइए, अगर सेल साइज में बड़ा ही नहीं हुआ तो सेल बाद में भाग, दो भागों में कैसे विभाजित होगा? तो जी वन साइकिल होती है, इसमें सेल बड़ा होना शुरू होता है। तो जी वन स्टेज में cell becomes larger and it copies organelles. जो सेल है वो साइज में बड़ा हो जाएगा और जितने भी उसके अंदर अंग होते हैं, ऑर्गेनल्स, कोशिकांग जिनको, जिनको बोलते हैं, सेल ऑर्गेनल्स भी दो दो बनने शुरू हो जाएंगे। अगली साइकिल होती है आपकी एस। जब जी वन यानी वो बड़ा हो गया, अब हम बात करेंगे एस की। एस का मतलब होता है सिंथेसिस, यानी किसी भी चीज का बनना। तो एस में क्या होगा, अभी क्या हुआ है, सेल बड़ा हुआ है और बाकी चीजें जो हैं वो डबल हो गई क्योंकि दो हिस्सों में टूटना है। एस में क्या होगा, डीएनए डबल होगा, डीएनए अपने आप को सिंथेसाइज करेगा, डीएनए अपने आप को कॉपी करेगा। तो एस स्टेज में क्या होगा, डीएनए अपने आप को बनाएगा और रेप्लिकेट करेगा, कॉपी करेगा, यानी डबल हो जाएगा। तीसरी स्टेज आती है जी टू। जी टू के अंदर क्या होगा, वो जो डीएनए डबल हुआ है वो अपने आप को ऑर्गेनाइज करेगा, कौन सा भाग इधर जाना है, कौन सा भाग उधर जाना है, अपने आप को रीऑर्गेनाइज करेगा, अपनी अपनी जगह डिसाइड करेंगे। तो cell organizes and condenses the genetic material. Genetic material का मतलब डीएनए। सेल अपने आप को रीऑर्गेनाइज करेगा, डीएनए को ऑर्गेनाइज करेगा कि कौन सा डीएनए कहाँ जाएगा, कौन सा कहाँ जाएगा, और डिवाइड होने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। सबसे पहले जी वन, सेल बड़ा होता है, अगला हो गया एस, डीएनए बनेगा, तीसरा हो गया जी टू, अपने आप को रीऑर्गेनाइज करेगा, और लास्ट है आपका एम। एम का मतलब क्या है कि सेल में माइटोसिस होगा। माइटोसिस का मतलब क्या है, सेल दो हिस्सों में टूट जाएगा, जो डीएनए बना था एक डीएनए एक हिस्से में और एक डीएनए एक हिस्से में, ये होती है पूरी स्टेज। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सी चीज सेल साइकिल के रिगार्डिंग जो है वो बिल्कुल फॉल्स है। तो सबसे पहला देखते हैं, in M phase, M phase last वाला था ना जिसमें डीएनए दो हिस्सों में टूट जाता है और वो दोनों में चला जाता है, डिवाइड हो जाता है। The cell grows physically larger and copies organelles, यही चीज गलत है क्योंकि ये तो सबसे पहला था जब सेल बड़ा होता है, जी वन स्टेज थी। तो इन्होंने यही बताया कौन सी स्टेट फॉल्स है, यही स्टेट फॉल्स है। बाकी सारे पढ़ेंगे आपको, बिल्कुल आप पढ़ सकते हैं, मैंने आपको पूरी साइकिल पढ़ा दी है, ये सारी चीजें ट्रू हैं। एस फेज में सिंथेसिस यानी डीएनए सिंथेसिस होता है, जी वन में सेल बड़ा होता है, जी टू में माइटोसिस की प्रिपरेशन शुरू हो जाती है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, What are the three parts of bacterial flagellum? Bacterial flagellum के तीन पार्ट्स कौन कौन से हैं? आपको मैं बता दूं बैक्टीरियल फ्लैगेलम क्या होता है। ये बैक्टीरिया है, तो इसके पास मूवमेंट के लिए ये एक पूंछ सी होती है जिसको फ्लैगेलम बोलते हैं। तो इसके तीन हिस्से कौन से हैं, ये मैं आपको क्लासेस में करा चुकी हूँ, इंपॉर्टेंट सेशंस में करा चुकी हूँ, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, जिन्होंने बैच में किया होगा उनको पता होगा। तीन हिस्से होते हैं। सबसे पहला है फिलामेंट, ये जो लंबा सा होता है ये फिलामेंट है। यहाँ होता है हुक, और ये होती है फिर बॉडी, बसाइल बॉडी। तो बेसिकली तीन चीजें हैं, फिलामेंट, हुक और बेसल बॉडी। ये तीन चीजें किसी भी फ्लैगेलम में होती है। ये होगी फिलामेंट, ये जो लंबा सा है यहाँ पे होता है हुक, और ये हो गई बसाइल बॉडी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, identify an example of organisms that are freely swimming and bottom dwelling forms. यानी आप उन ऑर्गेनिजम्स की, उन जीवों के उदाहरण की पहचान करें जो मुक्त प्लावी होते हैं, फ्रीली रहते हैं और तलवासी रूप में होते हैं, नीचे रहते हैं। तो पहली बात तो ये है कि पानी में बात कर रहे हैं, पानी में आपको मैंने दो तरीके के ऑर्गेनिजम्स पढ़ा रखे हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स और जू प्लैंक्टन्स। दोनों पानी में रहने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, सूक्ष्म जीवी हैं। क्या फर्क है? फाइटोप्लैंक्टन्स है प्लांट्स, जू प्लैंक्टन्स हैं एनिमल्स। और इन्होंने जंतु पूछ रखा है, दैट मींस इन्होंने बोल रखा है कि उन जीवों की पहचान करें जो तलवासी रहते हैं। फाइटोप्लैंक्टन सरफेस पे रहते हैं, ऊपर ऊपर तैरते हैं पानी में, बिल्कुल ऊपर तैरते हैं, जैसे काई हो गई, एल्गेई हो गई वो। तो अभी आपका क्या आंसर आएगा इसका? Zooplankton is the correct answer, यानी प्राणी प्लवक is the correct answer. Next question की बात करते हैं, in what form is the energy derived from the food that we eat is stored in our body. हमारे शरीर में जो हम खाना खाते हैं उससे जो एनर्जी, जो ऊर्जा मिलती है, वो ऊर्जा किस फॉर्म में स्टोर होती है? देखो, जो भी आप खाना खाते हो वो लास्ट में जाके बदलता है ग्लूकोज में। ग्लूकोज, सॉरी, इन्होंने पूछा कि जो एनर्जी है वो किस फॉर्म में स्टोर होगी, तो यहाँ पे एनर्जी वैसे एटीपी की फॉर्म में स्टोर होती है, पर अगर आप ऑप्शन देखोगे वो नहीं है, ये सभी ग्लूकोज की फॉर्म्स हैं। तो यानी अब आप क्या बताओगे कि जो ग्लूकोज आप खा रहे हो, जो खाना आप खा रहे हो, वो अल्टीमेटली किस फॉर्म में स्टोर हो रहा है? तो जो भी आप खाना खाते हो वो होता है ग्लूकोज, और फाइनली वो कन्वर्ट हो जाता है ग्लाइकोजन में। तो जितना भी ग्लूकोज आप खास खा लोगे, ठीक है, जितना भी ग्लूकोज बचेगा वो रिजर्व्ड फॉर्म में आपकी बॉडी स्टोर रख लेगी। किस फॉर्म में रखेगी? ग्लाइकोजन की फॉर्म में। तो ग्लाइकोजन यानी option B is the correct answer. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following animals have a single opening in their digestive system that serves both as a mouth and an anus. यानी इनमें से किस जंतु के पाचन तंत्र में एकल द्वार होता है? ऐसे कौन से जानवर हैं जिनमें एक ही द्वार है, एक ही ओपनिंग है, उसी से वो खाना खाते हैं और उसी से वो वेस्ट बाहर निकालते हैं। तो ये होते हैं फ्लैट वर्म्स। फ्लैट वर्म्स का मतलब जो बिल्कुल फ्लैट होते हैं, जो बिल्कुल चिपटे हुए होते हैं, चपटे जिनको बोलते हैं, जिनका दूसरा नाम होता है प्लेटी हेलमिन्थ्स। और मैंने क्लास में आपको कैसे समझाया था, प्लेटी हेलमिन्थ्स को याद रखोगे प्लेट से, प्लेट चपटी होती है, फ्लैट होती है, उनमें एक ही ओपनिंग होती है, वहीं से ये लोग खाना खाते हैं और वहीं से ये खाना निकालते हैं। तो प्लेटी हेलमिन्थ्स यानी पृथुकृमि is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, identify the organism that is not a pseudocoelomate. इनमें से उस ऑर्गेनिज्म, उस जंतु को पहचानो जो कूट गुहिक यानी सूडोकॉलमेट। देखिए ये होता क्या है पहले ये समझ लीजिए। जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने भी जंतु होते हैं, उनके अंदर एक कैविटी होती है। कैविटी का मतलब खाली जगह, जहां पे तीन तरीके हैं, या तो कुछ नहीं भरा होगा, या कॉलमेट नाम के केमिकल भरा होगा, या फिर सूडो कॉलमेट। सूडो वर्ड जहां भी आता है ना उसको बोलते हैं आर्टिफिशियल। तो तीन तरीके के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, या तो कोई कॉलमेट नहीं है यानी कोई कैविटी नहीं है, कोई कुछ भरा ही नहीं हुआ, या कॉलमेट है या सूडो कॉलमेट है। तो सूडो कॉलमेट वाले कौन से इनमें से नहीं है, तो मैं आपको ये बता रही हूँ कि सूडो कॉलमेट वाले कौन कौन से हैं। एनसाइलोस्टोमा है, बिल्कुल इसके अंदर सूडोकॉलमेट होता है। एस्केरिस, इसके अंदर आपका सूडोकॉलमेट होता है। विचेरिया, इसके अंदर भी आपका सूडोकॉलमेट होता है। बेसिकली स्कॉर्पियंस यानी बिच्छू जो हैं इनके अंदर सूडोकॉलमेट नहीं होता। आप ये समझ लो सूडोकॉलमेट ज्यादातर उनके अंदर नहीं मिलेगा जिनको आप देख सकते हो। हालांकि इनमें भी बहुत सारे ऐसे आएंगे जिनको आप देख सकते हो, बट विजिबल फॉर्म में ये नहीं कि आपको कहीं भी पड़ा हुआ मिल जाएगा। बिच्छू जो है ये आर्थ्रोपोड्स के अंदर आता है और इसके अंदर आपको सूडोकॉलमेट नहीं मिलेगा, इसके अंदर कॉलमेट मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, What is the outermost layer found in the cell envelope of the bacterial cell called? जो बैक्टीरिया का सेल होता है उसमें सबसे बाहर वाली लेयर को क्या बोलते हैं? देखो मैं आपको बताती हूँ, अगर ये बैक्टीरिया है तो ये जो अंदर वाली लेयर होगी ये ये तो आपकी सेल वॉल है जो होती है सेलुलोज की बनी हुई होती है, और जो बाहर वाली लेयर होती है इसकी ये वाली, ये बनी हुई होती है ग्लाइकोकैलिक्स से। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया ग्लाइकोकैलिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following statement is correct. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा कथन सही है? Nutrition requirements of adolescents are higher than adult. जो बढ़ते हुए एडोलोसेंट होते हैं, वयस्क होते हैं, उनकी बड़ों लोगों की कंपैरिजन में न्यूट्रिएंट की जो रिक्वायरमेंट है, जो उनको खाना चाहिए वो ज्यादा होता है। बिल्कुल सही, क्योंकि उनकी बॉडी में खाना यूज होता है, उनकी बढ़ोतरी हो रही है, उनकी बढ़त हो रही है, तो ये बिल्कुल ठीक है statement. Adolescents are generally grouped in the age of 10 to 19 years. 10 से 19 साल के जो एज ग्रुप है उनको एडोलोसेंट्स बोलते हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो इसके दोनों स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो गया वो हो गया डी, यानी both one and second. Next question की बात करते हैं, identify an example of decomposers that are found in the bottom of a pond. यानी उन डीकम्पोजर्स, उन अपघटकों का उदाहरण दो जो कि पानी में बिल्कुल नीचे पाए जाते हैं।
तो अब आपने अभी इससे पहले क्वेश्चन पढ़ा था, उसमें जू प्लैंकटन आंसर था, कंफ्यूज मत होइएगा, वो डीकम्पोजर यानी अपघटक नहीं है। डीकम्पोजर कौन से होते हैं? जो मरी हुई चीजों को खत्म करते हैं, बिल्कुल जड़ से खत्म कर देंगे, उनको डीकम्पोजर्स बोलते हैं। तो जू प्लैंकटन तो प्लांट्स को खाते हैं, जानवर हैं वो पौधों को खाएंगे, वो डीकम्पोजर नहीं है। इनमें अब आपके पास चार ऑप्शन है। जेलीफिश, जेलीफिश मरी हुई चीजों को नहीं खाती, वो जिंदा को भी खाती है, तो it is not the correct answer. Flagellates is the correct answer, ये नीचे तल में पाए जाते हैं और डीकम्पोजर होते हैं यानी अपघटक होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। There are dash types, main types of cell division. कोशिका विभाजन के कितने प्रकार होते हैं, ये मैं आपको क्लास में समझा चुकी हूँ। दो तरीके होते हैं, माइटोसिस, माइटोसिस वो सेल, माइटोसिस में जो सेल डिवाइड होता है, जो कोशिका का विभाजन होता है, वो हाइट बढ़ाता है, ग्रोथ बढ़ाता है। और दूसरा होता है मियोसिस, जो अभी आपको मैंने समझाया है। मियोसिस में पॉपुलेशन बढ़ती है, सेल ऐसे डिवाइड होगा कि पॉपुलेशन बढ़ जाएगी। तो मेनली दो तरीके के सेल डिवीजन होते हैं, कोशिका विभाजन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following options is not correct about plant cells. इनमें से प्लांट सेल यानी पादप कोशिका के बारे में कौन सी कथन सही नहीं है? Cell wall of a plant cell is made up of cellulose, तो बिल्कुल ठीक है, जो सेल वॉल है यानी जो कोशिका भित्ति है वो सेलुलोज के मिलके बनी होती है, मैं आपको करा चुकी हूँ already. The plant cells can not divide by mitosis. Plant cells जो पादप कोशिकाएं हैं वो माइटोसिस से विभाजित ही नहीं हो सकती, ये कैसे पॉसिबल है? अगर माइटोसिस नहीं होता तो आप खुद बताइए सेल, ये जो प्लांट्स हैं उनकी हाइट कैसे बढ़ती? माइटोसिस से ही हाइट बढ़ती है ना, तो यही गलत है। तो option B is the correct answer. Identify an option that does not represent prokaryotic cells. इनमें से वो कौन सा ऑप्शन है, कौन सा विकल्प है जो प्राक केंद्र की कोशिकाओं का वर्णन नहीं करता? प्रोकैरियोटिक मतलब पुराने, जो आधे अधूरे विकसित होते हैं, अनडेवलप्ड होते हैं, जिनमें कुछ नहीं होता। ब्लू ग्रीन एल्गी, जो ब्लू ग्रीन शैवाल होती है, ये बिल्कुल प्रोकैरियोटिक है, ठीक है। स्पर्म, स्पर्म तो ह्यूमन बींग्स का सेल है। आप खुद बताओ ह्यूमन बीइंग के अंदर, मानव के अंदर कोई सेल प्रोकैरियोटिक कैसे हो सकता है जब मानव खुद एक इतना एडवांस है? Although it is possible, but मैं आपको वैसे समझा रही हूँ, sperm is the correct answer, शुक्राणु इसका करेक्ट आंसर है। वो प्रोकैरियोटिक नहीं है, वो यूकैरियोटिक है, यानी वो जो नए सेल्स हैं उनमें आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The body of the dash is circular in cross section, hence the name round worms. जैसे आपको याद हो भी मैंने फ्लैट वॉर्म बताए थे, फ्लैट वॉर्म का क्या नाम था? प्लेटीहेलमिन्थ्स। इन्होंने बोला इनकी बॉडी सर्कुलर शेप में होती है, यानी गोलाकार भाग, गोलाकार होती है, इसलिए इनको गोल गोल कृमि या राउंड वॉर्म्स कहा जाता है। ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, यानी अकेले भी रह सकते हैं, एक्वेटिक पानी में भी रह सकते हैं, टेरेस्ट्रियल भी रह सकते हैं, यानी जमीन पर भी रह सकते हैं, और या तो फ्री लिविंग अकेले रह रहे हैं या किसी पौधे या जानवर पे डिपेंड होकर भी रह सकते हैं। तो अब आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप बताएंगे करेक्ट आंसर।
ये आ गया टेनोफोर्स, एस्केलमेंट्स, प्लेटीहेलमिन्थ्स और मोलस्का। प्लेटीहेलमिन्थ्स तो आपको पता है, वो तो फ्लैटवॉर्म्स थे। मैंने आपको दोनों एक साथ समझाए थे क्लास में biology की कि प्लेटीहेलमिन्थ्स होते हैं फ्लैटवॉर्म्स और ये जो एस्केलमिन्थ्स होते हैं ये होते हैं राउंड वॉर्म्स। तो आपको आगे का क्वेश्चन पढ़ना भी नहीं था, अगर आपने क्लास की है राउंड वॉर्म से आपको पता लग जाएगा करेक्ट आंसर है एस्केलमिन्थ्स। तो एस्केलमिन्थ्स इसका करेक्ट आंसर है। Identify the animal that is not a non chordate. इसको पढ़कर कंफ्यूज मत होइएगा, इनमें से वो जानवर बताओ जो नॉन कॉर्डेट नहीं है, ठीक है, यानी कॉर्डेट है। कॉर्डेट क्या होती है? जिनके पास ये बैकबोन होती है। तो आपको ये बताना है इनमें इनमें से किसके पास बैकबोन होती है, ये जो रीढ़ की हड्डी होती है। पोरीफेरा, पोरीफेरा वो होते हैं जिनमें स्पंज आता है, सबसे सबसे पुराने जानवर जिनको आप बोल सकते हो। आर्थ्रोपोड्स, कॉकरोच वगैरह आते हैं इसके अंदर जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं, ये नहीं होगा। Reptiles, reptiles is the correct answer. जो सरीसृप होते हैं ये ही हैं जिनके पास बैकबोन होती है, इसीलिए हम इनको कोर्डेट्स बुलाते हैं, कोर्डेट्स बुलाते हैं या वर्टिब्रेट्स बुलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नट्स यानी मेवा, वेजिटेबल ऑयल, फिश, ये मछली, इनमें से किसके अच्छे स्रोत हैं? मिनरल्स यानी खनिज के, कार्बोहाइड्रेट के, प्रोटीन के या हेल्दी फैट्स के। तो ये बहुत अच्छा सोर्स है हेल्दी फैट यानी कि स्वस्थ वसा का, तो healthy fats is the correct answer. Next question की बात करते हैं, which of the following H Y V seeds is और are associated with the green revolution. हरित क्रांति से इनमें से किसके बीज जो हैं वो संबंधित हैं? तो आपको मैं बता दूं, हरित क्रांति यानी ग्रीन रेवोल्यूशन आया था पैदावार को बढ़ाने के लिए। इसके अंदर हमने जोर दिया था कि किसी भी तरीके से, जैसे खाद का यूज करके या उर्वरकों का यूज करके हम कैसे कैसे ज्यादा से ज्यादा फसलें बना सकते हैं, इरिगेशन को कम से कम कैसे यूज करें, मतलब पानी कम से कम दें हम, तो ये सब चीजें हमने यूज की थी। और इसके अंदर मेन फोकस था राइस और वीट दोनों के ऊपर, यानी बोथ ए एंड बी। तो इसके अंदर चावल और गेहूं दोनों पे हमारा मेन फोकस था। Identify a protein digesting enzyme, इनमें से प्रोटीन पाचक एंजाइम की पहचान करें। आपने कितने पढ़ रखे हैं प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम? दो पढ़ रखे हैं। एक पढ़ रखा है पेप्सिन जो आपका स्टमक प्रोड्यूस करता है, ठीक है, यानी अमाशय प्रोड्यूस करता है, और दूसरा आपने पढ़ रखा है ट्रिप्सिन जो पेनक्रियाज यानी अग्नाशय प्रोड्यूस करता है। सिर्फ यही दो एंजाइम पढ़ रखे हैं जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं। इनमें से पेप्सिन पे आपका करेक्ट आंसर हो गया। A group of ribosomes that is attached to mRNA is known as. RNA जो होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड प्रोटीन बनाता है। दो तरीके का होता है mRNA और tRNA, ये मैं आपको क्लास में समझा चुकी हूँ।
mRNA से राइबोसोम्स जुड़े हुए होते हैं तो उन राइबोसोम्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं? उन राइबोसोम्स के ग्रुप को बोलते हैं पोलीजोम्स। तो पोलीजोम्स क्या है आप देख सकते हैं, पोलीजोम्स एक ग्रुप है जो कि mRNA से जुड़ा हुआ होता है, जो प्रोटीन बनाने में हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, आपको दोनों को मिलाना है। माइटोकॉन्ड्रिया आपको मैं क्लास में समझा चुकी हूँ, पावर हाउस बोलते हैं, सारी एनर्जी ऊर्जा इसी में बनती है। तो माइटोकॉन्ड्रिया का है protein synthesis, regulation of activity of a cell, digestive system of a cell और एनर्जी जनरेशन। तो आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो एनर्जी बनाता है, तो फर्स्ट का आंसर हो गया डी। अब आप देखो फर्स्ट का डी सिर्फ एक में ही है, तो यही करेक्ट आंसर हो गया। लेकिन टाइम आपका कैसे सेव होगा? राइबोसोम्स क्या करते हैं? प्रोटीन बनाते हैं। न्यूक्लियस क्या करता है? सेल की सारी एक्टिविटी को रेगुलेट करता है। और लाइसोसोम्स क्या है? Digestive unit of the cell. चलिए ये वही सेम क्वेश्चन आ गया। अच्छा, इसके अंदर मैं आपको ये बता देती हूँ ये क्वेश्चन क्या है, ये अभी आगे आएगा आई थिंक। जो डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, आपके जो जानवर होते हैं ना, एनिमल्स होते हैं, वो दो तरीके के होते हैं। डिप्लोब्लास्टिक यानी जिनमें ऊपरी परत जो होगी वो दो सतह की होगी, और ट्रिप्लोब्लास्टिक जिनमें तीन सतह की होगी, जिसे हम लोग ट्रिप्लोब्लास्टिक में आते हैं। जो हम तो बल्कि हमारे पास तो बहुत सारी लेयर्स होती हैं, कुछ जानवर होते हैं जिन्होंने डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, दो सतह होती हैं। तो उनमें होता क्या है, एक होती है बाहर वाली लेयर, एक होती है अंदर वाली लेयर। बाहर वाली लेयर को बोलते हैं एक्टोडर्म, अंदर वाली लेयर को बोलते हैं एंडोडर्म। और इनके बीच में एक ऐसी लेयर होती है जो आप अलग से नहीं बता सकते कि अच्छा यहाँ एक्टोडर्म खत्म है और यहाँ एंडोडर्म शुरू है। इनके बीच में एक अनडिफरेंशिएटेड लेयर होती है, यानी एक ऐसी लेयर होती है जिसको आप विभाजित नहीं कर सकते, जिसका नाम होता है आपका मीसोग्लिया। तो इनके बीच में प्रेजेंट होगा मीसोग्लिया, ये ध्यान रखेंगे। आई थिंक नेक्स्ट क्वेश्चन यही है। An undifferentiated layer dash is present between ectoderm and endoderm. Ectoderm और एंडोडर्म के बीच में कौन सी लेयर प्रेजेंट होती है? तो इनके बीच में प्रेजेंट होती है मीसोग्लिया। तो mesoglea is the correct answer. Identify an animal of diploblastic, identify an example of diploblastic animals. इनमें से आपको एक उदाहरण देना है जो डिप्लोब्लास्टिक है, यानी जिनमें दो लेयर होती हैं। तो चार ऑप्शंस हैं, कोइलेंट्रेट्स, अरैक्निड्स, कोडेट्स, प्लेटीहेलमिन्थ्स। तो इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो कोइलेंट्रेट्स है। कोइलेंट्रेट्स हो गया, ये आपके डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स में आते हैं जिनमें दो सतह होती हैं। तो आप ध्यान से इसको, इसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, in a food chain secondary producers are. किसी भी फूड चेन में जो द्वितीयक उत्पादक होते हैं वो कौन होते हैं?
एक तो होते हैं जो खाना बनाते हैं, प्रोड्यूसर्स, मेन प्रोड्यूसर्स, पौधे। उसके बाद आते हैं जो उन पौधों को खाते हैं, क्योंकि वो अगलों के लिए खाना है, ठीक है। जैसे घास है, घास को खाया गाय ने और गाय को खाया शेर ने, तो प्राइमरी प्रोड्यूसर हो गया जो बिल्कुल प्राथमिक जिनको उत्पादक बोलेंगे, वो हो गया आपके प्लांट्स। उसके बाद उनको किसने खाया? गाय ने, तो गाय कौन सी हो गई? द्वितीयक उत्पादक हो गई, सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स हो गई। तो वो क्या है, किसकी कैटेगरी में आती है? वो आती है हर्बीवोर्स की कैटेगरी में, यानी जो सीधा पौधों को खाते हैं, शाकाहारी। तो herbivores is the correct answer. Next question की बात करते हैं, what happens to the decomposition rate when detritus is rich in lignin and chitin. देखिए, जब अपरद में जो ये वेस्ट चीजें होती हैं, इनमें लिग्निन, लिग्निन आपको याद हो, आपने पढ़ा था, जो चीजें बहुत हार्ड होती हैं, जैसे नारियल का जो ऊपर का वो होता है, हस्क होता है, ठीक है, कितना हार्ड होता है, जबकि उसमें एक उत्तक है, टिश्यू है। तो ऐसे में क्या होता है, जो सेल वॉल होती है ना, कोशिका भित्ति, उसके ऊपर लिग्निन जमा हो जाता है, मैंने पढ़ा रखा है। लिग्निन क्या है, एक बहुत कॉम्प्लेक्स, बहुत ज्यादा जटिल चीज होती है। तो अगर खाने में या किसी भी चीज में जिसका आपको अपघटन करना हो, लिग्निन प्रेजेंट होगा या फिर चिटिन प्रेजेंट होगा, बिल्कुल दोनों एक जैसे ही हैं, सीमेंट के जैसे होते हैं, इतने हार्ड होते हैं, तो उसके अपघटन पे क्या फर्क पड़ेगा, उसके डिकम्पोजिशन पे क्या फर्क पड़ेगा? अब उसका डिकम्पोजिशन आराम आराम से होगा, क्योंकि ये बहुत कॉम्प्लेक्स चीजें हैं, बहुत जटिल चीजें हैं, तो इट इज स्लोअर. डिकम्पोजिशन कैसा होगा? धीमा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, identify a dark coloured amorphous substance, यानी कौन सा इनमें से गहरे रंग का एक आकार विहीन, जिसकी कोई आकार नहीं होता, वो सब्सटेंस है जो माइक्रोबियल एक्शन को लेके हाईली रेजिस्टेंट है, यानी अगर कोई भी माइक्रोब, सूक्ष्म जीव आके काम करता है तो वो नहीं करने देगा उसको, और बहुत अत्यंत धीमी गति से अपघटन से गुजरता है, यानी जिसको सड़ाना भी बहुत मुश्किल होता है। तो मैं आपको बता दूं, ये है ह्यूमस, ठीक है। ह्यूमस बेसिकली क्या होता है, डेड एनिमल्स और डेड प्लांट्स का जो वेस्ट होता है ना, उसको सड़ा के बनता है, और खाद जिसको बोलते हैं वो इसी से बनती है। तो इसको जब ये सड़ाकर बना है, इसको और क्या सड़ाएंगे, इसकी कोई शेप नहीं होती, तो humus is the correct answer. Next question की बात करते हैं, ये आपको कुछ कॉलम ए में कुछ बीमारियां दे रखी हैं और कॉलम बी में ये दे रखा है कि ये किस चीज की कमी की वजह से होती है। तो चलिए मिलाते हैं, ये आपको मैंने क्लास में करा रखा है। क्वाशियोरकर बहुत फेमस बीमारी थी, ये होती है प्रोटीन की कमी से, तो क्वाशियोरकर होती है प्रोटीन, तो यानी फर्स्ट का आंसर है डी। तो अगर आप देखेंगे फर्स्ट का डी सिर्फ एक में ही है, लेकिन बाकी भी पढ़ लेते हैं। वीक बोन्स एंड मसल्स, जो हड्डियां कमजोर हो जाती हैं वो कैल्शियम की कमी की वजह से होती हैं। अनेमिया, अनेमिया होता है आपका आयरन की कमी से, और गोइटर होता है आयोडीन की कमी से, तो ये ध्यान रखेंगे।
ये सेम क्वेश्चन आ गया। Who among the following propose the term ecosystem? इनमें से पारिस्थितिकी तंत्र शब्द किसने प्रस्तावित किया, यानी किसने सबसे पहले इकोसिस्टम शब्द का, पारिस्थितिकी तंत्र का यूज किया? तो ये थे एजी टेंसले, ये भी मैंने आपको वन लाइनर में कराया हुआ है, तो AG Tansley is the correct answer. Next question की बात करते हैं, identify the function of plasmid DNA. Plasmid DNA जो होता है उसका कार्य पहचानिए। देखिए इसका क्या काम होता है। सबसे पहला प्लाज्मिड डीएनए है क्या? डीएनए का एक ऐसा भाग जो सिर्फ ऐसी चीजों पे काम करता है जो दिखेंगी, उसको प्लाज्मिड डीएनए बोलते हैं। तो प्लाज्मिड डीएनए क्या करेगा, मैंने आपको अगर याद हो दो चीजें बताई थी, फिनोटाइप और जीनोटाइप। जीनोटाइप जो अंदर जीन्स में है, ठीक है, आपके जिनको बोलते हैं जीन्स जो है आपके उनके अंदर है जो दिखेंगे नहीं, ठीक है। और होता है फिनोटाइप जो दिखेगा, बाहर से विजिबल होगा। तो प्लाज्मिड डीएनए वो है जो फिनोटाइप पे काम करता है। चार ऑप्शन है और ये मिलता है बैक्टीरिया के अंदर, मैं ये भी बता दूं। सबसे पहला, to confer certain unique phenotypic characters to bacteria, यानी बैक्टीरिया को कुछ जो यूनिक, जो मतलब किसी के और के पास नहीं मिलते, ऐसे वर्ण प्रदान करने के लिए ही आपका प्लाज्मिड डीएनए काम करता है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। फॉर्मेशन ऑफ आरएनए, ऐसा कुछ नहीं है, आरएनए के लिए राइबोसोम्स होते हैं, वो अपने आप कर लेते हैं। None of the given options correct of form blood cells, bacteria में ब्लड कहाँ से मिलेगा, तो इसका ऑप्शन जो है करेक्ट वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following is not a goal for the green revolution. इनमें से कौन सा हरित क्रांति का लक्ष्य नहीं है? राइज इन क्रॉप प्रोडक्टिविटी यानी फसल उत्पादकता में वृद्धि, ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। एक्सपेंशन ऑफ इरिगेशन, सिंचाई का विस्तार, सिंचाई का विस्तार क्यों करेंगे हम? कोशिश करेंगे सिंचाई कम से कम करें और तब जो फसलें हैं वो ज्यादा से ज्यादा बने, तो option B is the correct answer. Which nutrient is chlorella rich in? जो कॉलेरा होता है आपका, क्लोरेला जो होता है, सॉरी, क्लोरेला किस किस पोषक तत्व से भरपूर होता है? तो मैं आपको बता दूं ये क्या है, ये एक तरीके की एल्गा एल्गेई होती है, कवक होती है, और ये सबसे ज्यादा रिच होता है प्रोटीन में। इसकी गोलियां भी आती हैं, ग्रीन रंग की गोलियां होती हैं, और ये प्रोटीन में इतना भरपूर होता है, बहुत फायदा करता है। तो प्रोटीन में रिच होता है, ध्यान से इसको लर्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, in leaves transpiration takes place through, जो पत्तियां होती हैं उनमें वाष्पोत वाष्पोत्सर्जन किसके माध्यम से होता है? वाष्पोत्सर्जन क्या है? ट्रांसपिरेशन का मतलब है लॉस ऑफ वाटर वेपर, पानी का नुकसान होना भाप की फॉर्म में, और वो होता है स्टोमेटा यानी रुद्रांश से। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा स्टोमेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, identify the function of the enzyme trypsin. Trypsin का फंक्शन बताइए। मैंने अभी आपको बताया था ट्रिप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, तो digesting protein is the correct answer.
Dash is a group of cells similar in structure and function. बहुत आसान, सेल्स के ग्रुप को, कोशिकाओं के एक समूह को जो दिखने में एक जैसे होंगे, काम एक जैसा करेंगे, उसको क्या बोलते हैं? तो सेल से मिलकर बनता है टिश्यू यानी ऊतक। तो tissue is the correct answer. Which of the following are food preservatives? इनमें से कौन से फूड प्रिजर्वेटिव्स हैं, खाद्य परिरक्षक हैं, यानी ऐसी कौन सी चीजें हैं जो खाने को ज्यादा टाइम तक बचाने में मदद करती हैं। देखो जब ऐसा क्वेश्चन आए ना तो हमेशा ना ऑप्शन एलिमिनेशन का यूज करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट की बात करते हैं, फॉर्मिक एसिड, विनेगर, विनेगर हम यूज करते हैं खाने को बचाने के लिए, तो ये ऑप्शन ठीक हो सकता है। एंड मिथाइल अल्कोहल, अल्कोहल आ रहा है तो ये यहीं से मैंने मैंने एलिमिनेट कर दिया। जिप्सम, जिप्सम क्या था, जिससे वो बन रहा था पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस बन रहा था, जिससे हम घर की पुट्टी करते हैं। ऑब्वियसली बात है जो जिप्सम जैसी चीज तो हम नहीं खाने में डालेंगे, तो जिप्सम इसमें भी है और इसमें भी, ये भी खत्म हो गए। सॉल्ट, नमक, ये हम यूज करते हैं, sodium nitrite, spices and vinegar, ये सारी चीजें ऐसी हैं जो हम खाने में यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं और खाने का परिरक्षक है यानी प्रिजर्वेटिव करते हैं। अचार के अंदर डालते हैं हम, तेल डालते हैं, नमक डालते हैं, वो इसीलिए डाला जाता है। Identify the correct statement about green algae. इनमें से जो हरे रंग की जो आपकी शैवाल होती है उसके लिए कुछ करेक्ट स्टेटमेंट बताइए। देखिए मैं आपको बता दूं, जितने भी आपकी शैवाल होती है, जैसे बैक्टीरिया का बताया, दो लेयर होती है, अंदर वाली सेलुलोज होती है, बाहर वाली ग्लिप्टोकैलिक्स होती है। जो आपकी शैवाल होती है इसमें भी दो लेयर होती है, अंदर वाली तो सेलुलोज की ही होगी, बिल्कुल सेल वॉल होती है सेलुलोज की, बाहर वाली होगी पेंटोज की, पेक्टोज की, सॉरी पेक्टोज क्या है, एक तरीके का शुगर है, शर्करा है, तो अंदर वाली किसकी होगी आपकी सेलुलोज, ये फिक्स है, और बाहर वाली किसकी होगी, पेक्टोज की। तो इसको ध्यान से कर लेंगे। चलिए अब आपका फिर से सेल साइकिल पर क्वेश्चन आ गया जो मैंने अभी आपको बताया था। तो सबसे पहले बात करते हैं जीवन में। जीवन में क्या था, सेल बड़ा होता है, तो cell synthesis, cell growth physically large, यानी फर्स्ट का जो है वो बी है। फिर आता है जीवन के बाद एस, सिंथेसिस, डीएनए बनता है, तो डीएनए आ गया, ये रहा cell synthesis the complete copy of DNA. Second का हो गया ए, तो आप देखो फर्स्ट का बी, सेकंड का ए, अच्छा इन दोनों में है। थर्ड की बात करते हैं जी टू, जी टू में क्या होगा, डीएनए रीऑर्गेनाइज होगा, अपने आप को रीऑर्गेनाइज करेगा। तो अब आप देखेंगे ये रहा रीऑर्गेनाइज वाला, तो थर्ड का क्या हो गया सी, तो बी ए सी, ये रहा ऑप्शन आपका करेक्ट। ये सेम क्वेश्चन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इन अ लेक इकोसिस्टम यानी झील पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर प्राइमरी कंज्यूमर्स कौन होते हैं, यानी वो कौन से उपभोक्ता हैं जो सबसे पहले खाएंगे। तो खाना कौन बनाएगा, फाइटोप्लैंक्टन्स, अभी बताया था मैंने आपसे। तो फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं वो खाना बनाते हैं, इनको खाता कौन है, सबसे पहले उपभोक्ता कौन होंगे, जू प्लैंक्टन, यानी जू प्लैंक्टन जिनको आम, ये, ये इसका जो है आंसर हो गया बी ऑप्शन।
Identify an example of organisms that do not belong to third trophic level. तीसरे पोषी स्तर में संबंधित, तीसरे पोषी स्तर में आते हैं आपके मांसाहारी, चाहे वो छोटे हो चाहे वो बड़े हो, मांसाहारी जानवर आते हैं। फिशेज मांसाहारी होती हैं, वॉल्व्स, भेड़िए, पक्षी सब मांसाहारी होते हैं। काउस कैसे भी नहीं आ सकते क्योंकि जो गाय हैं वो हर्बीवोर्स होते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर्स होते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। Identify the statement that is not true about ATP. ATP क्या होता है? एनर्जी करेंसी। एनर्जी को कहीं भी आपको भेजना होगा आप एटीपी की फॉर्म में ही भेजते हो। ये प्रोटीन बनाने के भी काम आती है। इसके अलावा एंजाइम्स, सॉरी, इसके अलावा जो आपके नर्व इंपल्स होती है, दिमाग की जो इंपल्सें होती हैं उनको चलाने के काम आता है। मसल्स जो मांसपेशियां हैं उनके कॉन्ट्रैक्ट करने के काम आता है। तो इनमें से वो बोल रहे हैं इनमें से किसका संबंध नहीं है, एटीपी से रिलेटेड क्या नहीं है? सिक्रेशन ऑफ एंजाइम्स। ये केमिकल है, केमिकल खुद निकलते हैं। आप ये चीज समझो, एक केमिकल दूसरे केमिकल को कैसे निकाल सकता है, कैसे उत्सर्जन कर सकता है? नहीं कर सकता ना। एटीपी खुद एक केमिकल है। तो secretion of enzymes, secretion of enzymes इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Husk of a coconut is made up of, यानी नारियल के जो रेशे युक्त छिलके होते हैं वो किस उत्तक के बने हुए होते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि जो नारियल होता है उसका बाहर वाला शेल कितना ज्यादा हार्ड होता है, कौन से उत्तक से बना होता है। जितनी भी ये चीजें बहुत हार्ड होती है ना, ये बनती है स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू से। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है sclerenchyma tissue. In the first phase of green revolution the use of H Y V seed. सबसे पहले तो एच वाई वी यानी हाई यील्डिंग वेराइटी, यानी ऐसी वैरायटी जो बहुत ज्यादा हमको रिजल्ट दे, ऐसे सीड्स हमने यूज किए थे ग्रीन रेवोल्यूशन के पहले चरण में। तो वो कहाँ कहाँ यूज किए थे? तीन जगहों पे यूज किए थे, पंजाब, उसके बाद तमिलनाडु, तीसरा आंध्र प्रदेश। तो ये तीन जगह पे हमने एच वाई वी सीड्स का इस्तेमाल किया था, तो यही इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, identify the step that is not a part of decomposition. इनमें से उस चीज को पहचानो जब अपघटन होता है वो उसमें इन्वॉल्व नहीं होती। तो सबसे पहला है ह्यूमिफिकेशन यानी आर्द्रीकरण। ह्यूमिफिकेशन में क्या होता है, हम छोड़ देते हैं, गंदगी को छोड़ देते हैं, वो अपघटन होता रहता है और खाद अलग निकल जाती है, तो ये होता है अपघटन में। कैटाबॉलिज्म, रिएक्शंस होती हैं, बिल्कुल होती हैं। लीचिंग, लीचिंग भी होती है। लीचिंग में क्या होगा कि जो आपके कीड़े मकोड़े हैं वो उसके अंदर काम करेंगे, बिल्कुल। सॉइल इरोजन, मिट्टी का क्षरण, ये नहीं होता।
ये बिल्कुल नहीं होता डीकम्पोजिशन की प्रोसेस में, बल्कि डीकम्पोजिशन से, अपघटन से फर्टिलिटी बढ़ती है, जो उर्वरक शक्ति होती है वो बढ़ती है। तो सॉइल इरोजन इसका करेक्ट आंसर है। Salamander belongs to which of the following classes? Salamander एक छिपकली की तरह होती है, वो थोड़ी बड़ी होती है साइज में, तैर सकती है और जमीन पर भी रह सकती है। तो ऐसे जीवों को क्या बोलते हैं? एम्फीबियंस, यानी उभयचर बोला जाता है। तो एम्फीबियंस इसका करेक्ट आंसर है। In which of the following groups are all plants monoecious? Monoecious कौन से होते हैं? यूनिसेक्सुअल, जिनके पास एक ही सेक्स प्रेजेंट होगा, या तो वो मेल होंगे या वो फीमेल होंगे। और आपको मैं बता दूं ज्यादातर इसमें होते हैं फल वाले पौधे। यूनिसेक्सुअल में फल वाले पौधे सबसे ज्यादा मिलते हैं। ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, पर अगर आप नोटिस करोगे तो फल वाले पौधे ज्यादातर यूनिसेक्सुअल में आते हैं। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, मेज यानी मक्का, कुकुम्बर यानी कि खीरा, फिग अंजीर और मेलन यानी खरबूजा। यही है, ये चारों के चारों आपके यूनिसेक्सुअल हैं। तो ये चारों ही हैं आपके। तो रोज आ गया, रोज बाइसेक्सुअल होता है, रोज बाइसेक्सुअल होता है। देखो बाकी तीनों में रोज आ गया, रोज इंपॉर्टेंट है, बाइसेक्सुअल होता है, आप इसको लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Dash is the fundamental structural unit of living organisms. जीवों के लिए कौन सा मूलभूत से संरचनात्मक इकाई है? सेल, कोशिका। ठीक है, ये थोड़ा सा आगे, ये नेक्स्ट दूसरे क्वेश्चन का था, अगर आपको याद हो पॉलीसोम्स का एक क्वेश्चन कराया था, ये उसका नोट है कि ये एमआरएनए से जुड़े हुए होते हैं, इनको पॉलीराइबोसोम्स या अर्गोसोम भी बोलते हैं, जिसमें ये था कि जो एमआरएनए से जुड़े हुए राइबोसोम्स को क्या बोलते हैं, ये क्वेश्चन था, तो वो उसका आंसर है आपका polysomes. Which of the following cells line the spongocoels and canals in members of phylum Porifera? देखिए स्पोंजोकोल से आपको याद आना चाहिए स्पंज। स्पंज होता है पोरीफेरा की कैटेगरी का जानवर, और पोरीफेरा होते हैं सबसे पुराने जा, सबसे पुराने जानवर जो सबसे प्रिमिटिव होते हैं, विकसित भी नहीं होते। वो बोल रहे हैं इनके अंदर कौन से सेल्स प्रेजेंट होते हैं, इनके अंदर जो है वो कौन से सेल्स, कौन सी कोशिकाएं होती हैं, तो इनके अंदर जो सेल्स होते हैं उनको बोलते हैं कोलर सेल्स। ठीक है, तो कोलर कोशिकाएं is the correct answer. Identify the longest part of bacterium flagellum. जो जीवाणु कशाभिका होती है, फ्लैगेलम का मतलब समझ गए ना, अभी मैंने बताया था बैक्टीरिया के पास चलने के लिए सबसे लंबा भाग क्या है, ये है ना, और इसको हम क्या बोलते हैं, फिलामेंट बोलते हैं। तो filament is the correct answer. What is the role of ribosomes of a polysome? Polysome के अंदर जो राइबोसोम होते हैं उनका करेक्ट रोल क्या है?
कुछ नहीं होता है, राइबोसोम्स का मेन काम होता है प्रोटीन में बदलना। एमआरएनए से जुड़े हुए होते हैं और एमआरएनए को किसमें बदलते हैं? प्रोटीन में बदलते हैं। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं। द राइबोसोम्स ऑफ पॉली, आपसे पॉलीसोम का रोल पूछा है ना, तो ribosomes of a polysome translate mRNA into protein, ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन जरा ऑप्शन बी भी देख लीजिए। राइबोसोम्स ऑफ ए मोनोसोम, जब पूछा पॉलीसोम के बारे में है तो मोनोसोम कहाँ से आ गया, तो ये गलत हो गया। राइबोसोम सिंथेसाइज फैट, गलत, प्रोटीन बनाते हैं। Ribosomes of a polysome translate RNA into protein, rRNA को नहीं बनाता, वो एमआरएनए को प्रोटीन में बदलता है। Identify animals that are not triploblastic, इनमें से उनको ढूंढो जो ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है। अब भी आपने ना पढ़ा था एक क्वेश्चन में कि डिप्लोब्लास्टिक कौन सा है, तो उसमें कोइलेंट्रेट्स था, तो कोइलेंट्रेट इसमें भी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर कोइलेंट्रेट्स इसमें है तो यानी वो ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं होगा ना, वो डिप्लोब्लास्टिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Identify a marine algae that is used as food. इनमें से कौन सी समुद्री शैवाल है जो खाने की तरह हम भोजन की तरह यूज करते हैं? यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगाइरा, वॉल्वोक्स नहीं करते। स्पाइरोगाइरा को तो बल्कि मेराइन सिल्क बोला जाता है, आपको मैंने क्लास में समझा रखा है। इनको खाने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। सर ये सरगसुम को आप खाने की तरह इस्तेमाल करते हो, तो सरगसुम जो है एक ऐसी एल्गेई है, ऐसी शैवाल है जिसको खाने की तरह आप इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Most of the Chlorophyceae have one or more storage bodies called dash located in the chloroplast. Chlorophyceae जो होती है, ऐसी एल्गेई जिनमें क्लोरोफिल भरा होता है, तो उनके क्लोरोफिल में स्टोरेज के लिए, किसी भी चीज को भरने के लिए जगह बनाई हुई होती है, उस जगह को क्या बोलते हैं? उस जगह को बोलते हैं पायरिनॉइड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Synecology can be defined as which of the following. सम पारिस्थितिकी को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? देखो इकोलॉजी का मतलब तो पारिस्थितिकी है कि हमारा हमारे वातावरण से क्या रिलेशन है, लेकिन जब ये सिन इकोलॉजी जुड़ जाता है तो इस सिन वर्ड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि स्ट्रक्चर क्या है, जो इकोलॉजी में, जो पारिस्थितिकी में कम्युनिटीज रहती हैं, जो भी लोग रहते हैं, अलग अलग तरीके की प्रजातियां रहती हैं, उनका क्या स्ट्रक्चर है, वो कहाँ रहती हैं, उनका डेवलपमेंट कैसे है और डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, किस जगह पर कैसी चीजें रहती हैं। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया option D, a branch of ecology that deals with structure, development and distribution of ecological communities, यानी जो पारिस्थितिक समुदायों की समुदायों की संरचना, विकास और वितरण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
Which of the following is a plant tissue? इनमें से कौन सा प्लांट टिश्यू है? मेरिस्टेमेटिक जिसको विभज्योतक उत्तक बोलते हैं और परमानेंट यानी स्थायी, दोनों ही प्लांट टिश्यूज हैं, तो बोथ फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो करेक्ट आंसर हो गया। Which food requires a longer small intestine to digest food? इनमें से ऐसा कौन सा खाना है जिसको पचाने के लिए हमारी आंत को काफी लंबा होना पड़ेगा, छोटी आंत को यानी स्मॉल इंटेस्टाइन को। आपको मैं बता दूं जो गायें वगैरह होती हैं उनके पास स्मॉल इंटेस्टाइन बहुत लंबी होती है। क्यों? क्योंकि वो खाती हैं घास। घास में होता है सेलुलोज जिसको पचाने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन लंबी होती है। तो grass is the correct answer. Why does one get cramps after sudden physical activity? किसी भी इंसान को अचानक से शारीरिक गतिविधि के बाद एकदम से क्रैम्प्स आ जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो मैं आपको बता दूं वो इसलिए होता है क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करते हो तो बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और उस टाइम पे हमारी बॉडी में होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन, यानी जो ऑक्सीजन के बिना रेस्पिरेशन होता है, श्वसन जो होता है, तो उस टाइम पे बनता है लैक्टिक एसिड। तो लैक्टिक एसिड की वजह से होता है। तो अगर आप ऑप्शंस पढ़ेंगे तो ये रहा the buildup of lactic acid. Lactic acid के एकदम बनने की वजह से हमारी बॉडी में क्रैम्प्स होता है, अकड़न आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, cells of meristematic tissue lack. Meristematic यानी विभज्योतक, ये वो है जिनसे हाइट बढ़ती है, ये डिवाइड होते रहते हैं और हाइट बढ़ाते रहते हैं, तो इनका काम मेन हाइट बढ़ाने का है। और मुझे अभी याद है कि जब मैंने क्लास में भी समझाया था तो मैंने ये बताया था कि जिनको रहना ही नहीं है उनको फटाफट फटाफट डिवाइड होना है, तो ये अपने अंदर कुछ भी स्टोर नहीं करते। और स्टोरेज कहाँ होता है? वैक्यूल्स में होता है, तो वैक्यूल नहीं होते इनके पास, तो रिक्तिकाएं नहीं होती, क्योंकि वैक्यूल्स क्या है? खाली डब्बे हैं जिनमें सामान भरा जाता है। तो जब इनको डिवाइड होना है तो वैक्यूल्स इनके पास नहीं होते, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया ए, वैक्यूल्स। तो गाइज ये थे biology के सारे क्वेश्चंस जो CGL 2022 में आए थे। मैक्सिमम क्वेश्चंस आई थिंक 90% से भी ऊपर क्वेश्चंस वो थे जो क्लासेस में और वन लाइनर्स में सारे कवर हो रखे थे। आई होप आपका एग्जाम बहुत अच्छा गया होगा। और जिनके एग्जाम अगर मान लीजिए आपका प्री क्वालिफाई भी हो जाएगा, आपके मार्क्स अच्छे नहीं आ पाए तो कोई बात नहीं, आपके पास एक बहुत अच्छा चांस है जिसमें आप सारे क्वेश्चंस सारा कुछ आप स्टार्टिंग से कर सकते हैं। आप सबसे पहले तो आप आप हमारे Telegram channel at the rate R B underscore S को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको सारी पीडीएफ टाइमली मिल जाएंगी। इसी के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ऑफिसर्स बैच की, जिसके अंदर मेन ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच हमने रिलीज किया है, जिसमें Maths, English, GK और Reasoning बहुत रीजनेबल price पर नाइन मंथ्स की वैलिडिटी के साथ आपको सारी प्रिपरेशन कराई जाएगी। Pre recorded videos, practice sessions आपको सब अवेलेबल कराया जाएगा। इसी के साथ अगर आपको सारे सब्जेक्ट्स एक साथ नहीं चाहिए तो आप इंडिविजुअल बैचेस के जो हैं आप वो भी ले सकते हैं, जैसे Maths का द्रोणाचार्य बैच जो शुभम सर ने लॉन्च किया है, English का अमन त्रिवेदी सर का है, जीएस का मेरा और शिवम सर का है, जिसमें सर ने पॉलिटी, ज्योग्राफी सब कुछ करा रखा है, और Reasoning का जो है वो हैप्पी राव सर का कोर्स है। तो गाइज ये थी आज की video. मैं उम्मीद करती हूँ आज की video आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली video के साथ। Thank you so much and have a very nice day.